हेलो इस वीडियो में हम अपनी पावर पॉइंट की स्लाइड में ओनलाइन वीडियो को इंसर्ट करना सीखेंगे और साथ में ये भी सीखेंगे कि जो ओनलाइन वीडियो इंसर्ट की है उसको बीलसी मीडिया प्लियर में कैसे सेव किया जाता है के बारे में सीखेंगे तो इसके लिए हम क्या करेंगे यहाँ पे blank slide लेंगे तो blank slide के लिए layout पे जाएंगे और यहाँ पे blank layout यहाँ पे click करेंगे और यह सारा जो है यह blank में हो जाएगा इसके बाद क्या करेंगे हम insert tab पे जाएंगे insert tab पे जाने के बाद बीडियो यहां पे दिया गया है तो यह हमारे मीडिया गुरूप है मीडिया गुरूप के फर्स्ट कमाल बीडियो की है बीडियो के मोर बटन पे यहां पे क्लिक करने के बाद हमारे पास यहां पे दो अप्शन आएंगे एक ओनलाइन बीडियो का है तो इस वीडियो में हम यहां पे केवल ओनलाइन वीडियो के बारे में जानेंगे कि ओनलाइन वीडियो को अपनी स्लाइड में इंसल्ट कैसे किया जाता है और उसको BLC मीडिया प्लेयर में कैसे सेव किया जाता है तो यहां से हम online video यहां पे click करेंगे click करने के बाद हमारे पास यह dialogue box आ जाएगा इसमें यहां पे जो जहां पे हमारा cursor है इसमें हम enter the URL for the online video online video का URL यहां पे enter करना है तो enter करने के लिए हमें online video का URL copy करना पड़ेगा तो इसके लिए हम पहले online video का URL copy करेंगे तो इसके लिए यहां से इसको बंद करेंगे यह minimize किया इसके बाद यहां पे google chrome का open करेंगे open करने के बाद यहां पे मैं अपनी channel का नाम लिखूँगा जैसे bias-tech.com यह मैंने अपनी channel का यहां पे name लिखा name लिखने के बाद यहां पे मेरे channel की वीडियो यहां पे आ जाएंगी तो अब क्या करना है मैंने इस वीडियो के उपर क्लिक किया क्लिक करने के बाद यह वीडियो यहां पे आ जाएगी आने के बाद यहां पे क्या करना है right click mouse का करना है Right Click करने के बाद यहां पर Second Option के उपर क्लिक करना है Copy Video URL इसके उपर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद इसको Minimize करना है Minimize करने के बाद Power Point को Open करना है Power Point को Open करने के बाद Insert Tab पे जाना है Insert Tab पे जाने के बाद Media Player के Video Command में जाना है इसके बाद online video पे click करना है online video पे click करने के बाद यह dialogue box आ जाएगा यहाँ पे हम mouse का right click button करेंगे और यहाँ पे paste आ जाएगा तो यहाँ से हम इसको paste कर देंगे या keyword के जरिए control plus B प्रेस करेंगे और यहाँ पे यह URL paste हो जाएगा यहाँ पे देखो यहाँ पे paste पे मैंने क्लिक किया तो यह जो URL वीडियो का यहाँ पे आ जाएगा इसके बाद हम insert के उपर क्लिक करेंगे तो यह वीडियो हमारी slide में आ जाएगी यह देखो यहाँ पे यह वीडियो हमारी slide में आ जाएगी ये वीडियो यहां पे आगी आने के बाद इसका साइज हम ज़्यादा कर सकते हैं जैसे ये ज़्यादा करना है तो ज़्यादा कर सकते हैं कम करना है तो कम कर सकते हैं तो ये वीडियो का साइज हमने बढ़ा दिया बढ़ाने के बाद क्या करेंगे हम इसके ओपर क्लिक करेंगे अगर वीडियो को प्ले करना है तो इस प्ले बटन के ओपर क्लिक करेंगे यह वीडियो यहां पर प्ले हो जाएगी तो यह वीडियो हमारी यहां पर प्ले होगी तो इस प्रकार हम यहां पर प्ले कर सकते हैं यहां से इसको बंद किया बंद करने के बाद हम यहां पे स्लाइड शो में जाके भी इसको प्ले कर सकते हैं जैसे यहां पे स्लाइड शो पे क्लिक किया और क्लिक करने के बाद यह देको स्लाइड शो में यह वीडियो प्ले हो जाएगी तो एक method ये है वीडियो को insert करने का इसके बाद दूसरे method से हम वीडियो को insert करेंगे तो इसके लिए हम क्या करेंगे यहाँ पे home tab पे जाएंगे home tab पे जाने के बाद यहाँ पे new slide पे जाएंगे new slide पे जाने के बाद blank slide के ओपर click करेंगे यह blank slide यहां पर आ जाएगे इसके बाद क्या करेंगे हम यहां पर इसको minimize करेंगे minimize करने के बाद हम यहां पर Google Chrome के उपर click करेंगे जैसे और वीडियो यहां पर चाहिए तो उसके लिए हम क्या करेंगे यहां पर फिर हम इस वीडियो को अपनी स्लाइड में इंसल्ट करेंगे तो यहाँ पे वीडियो पे क्लिक किया क्लिक करने के बाद हम क्या करेंगे यह दूसरा में थड़ा हमारा इंसल्ट करने का यहाँ पे शेर पे जाएंगे शेर पे जाने के बाद यहां पे embed पे click करेंगे embed पे click करने के बाद यहां इसका code आ जाएगा इस code को हम copy करेंगे जैसे यह copy पे click किया click करने के बाद यहां पे इसको minimize किया minimize करने के बाद हम power point को open करेंगे open करने के बाद insert tab पे जाएंगे insert tab पे जाने के बाद यहाँ पे media group के video command में जाएंगे और online video यहाँ पे click करेंगे click करने के बाद यहाँ पे हम paste कर देंगे यह देखो keyword से हमने control B प्रेस किया यह URL यहाँ पे आ जाएगा इसके बाद insert पे click करेंगे तो यह video यहाँ पे insert हो जाएगी यह दिखो यह वीडियो इंसर्ट होके यहां पे आगी तो यहां पे इसको run करना है तो हम यहां पे इसको run भी कर सकते हैं जैसे यह दिखो यह वीडियो भी हम यहां पे play कर सकते हैं यह वीडियो यहां पे play हो जाएगी तो इस प्रकार हम इस वीडियो को प्लिए कर सकते हैं इसके बाद अगर हम इस वीडियो को BLC Media Player में सेव करना चाते हैं तो हम क्या करेंगे यह देखो यहां पे आ रहा है IDM का यहां पे आ रहा है Download This Video Download This Video यहां पे आ जाएगा यह यहां पे क्लिक करने के बाद हम इसको यह फर्स्ट यहां पे क्लिक किया क्लिक करने के बाद हम क्या करेंगे यहां पे यह वीडियो जो है इसको Download करेंगे यह देखो IDM में यह Download होगा Start Download यहां पे क्लिक किया क्लिक करने के बाद यह वीडियो यहां पे Download हो रही है तो download होने के बाद हम क्या करेंगे इसको BLC media player में save करेंगे ये लिखो open bid open bid किस में करना है जैसे ये open bid किया open bid ये फिर option लेंगे हम याँ पे BLC media player याँ पे click किया click करने के बाद okay पे click किया OK पे क्लिक करने के बाद ये देखो PLC Media Player में ये आ जाएगी इसके बाद क्या करेंगे हम Playlist में जाएंगे Playlist में जाने के बाद Save Playlist यहां पे क्लिक करेंगे यहां पे क्लिक करने के बाद आप यहां पे File का Name यहां पे लिखेंगे जैसे कोई भी Name यहां पे लेंगे जैसे मौहित नाम से यह File यहां पे Save कर दी कहां पे Save करनी है? यह Document है, यहां पे Save कर दी तो यह File मौहित नाम की File यह Document में Save हो गई है Ylc Media Player में इसको बंद किया बंद करने के बाद इस File को हम Save करेंगे यहां पे save पे click किया यह देखो अब कहां पे save करना है इसको desktop में save करते हैं और इसको name दे लिया अरकेश अरकेश name से यह file save कर दी यह देखो और इसको यहां से बंद किया तो बंद करने के बाद यह अरकेश नाम की file यहां पे आ जाएगी इसको यहाँ पे open करना है तो यहाँ पे click किया enable content यहाँ पे click किया और यहाँ से इसको play कर देंगे तो यह video यहाँ पे play हो जाएगी यह video यहाँ पे play हो जाएगी तो इस प्रकार हम यह file play कर सकते हैं इसके बाद दूसरी file हमने देखनी है कि blc media player में वो file save हुई या नई हुई तो इसके लिए हम यहाँ पे इसको powerpoint को बंद करेंगे यहाँ पे बंद के इसके बाद document को open करेंगे यह document है यह देखो मोहित नाम की file यहाँ पे बंद के आ गई है जो हमने video insult की थी बो blc media player में file यहाँ पे बन गई है इसको यहाँ से open करेंगे यह देखो यह file यहाँ पे open हो जाएगी तो इस पकार इस file को हम blc media player में भी बना सकते हैं अगर आपको यह मेरी video अच्छी लगी तो please subscribe my channel धन्यवाद खिर सकते हैं तो